Good morning, welcome to all study news for you में आपका बार बार स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये धमाकेदार न्यूज़ जो कि निकल के आ रही है अमर उजाला से। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा ही कि मॉडरेशन रहेगा खास, फेल भी हो जाएंगे पास। जी हाँ दोस्तों, मॉडरेशन रहेगा खास, फेल भी हो जाएंगे पास। इसका क्या मतलब है, क्या रीजन है और ये रियल न्यूज़ है या फेक न्यूज़ है, इसको मैं आपको पहले ही कंफर्म करा देना चाहता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं अमर उजाला जो कि बहुत ही ऑफिशियली न्यूज़ का ये चैनल है और चैनल के साथ साथ आपको ये भी आपको पता होगा कि अमर उजाला का पेपर भी आती है और ये कितनी न्यूज़ मतलब रियल है आपको पता ये होगा क्योंकि ये अमर उजाला से न्यूज़ निकल के आ रही है। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे पब्लिश्ड डेट दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरठ ब्यूरो अपडेट मंडे 18 मार्च 2019 दो बज के चौदह मिनट पे, यानी कि ये 18 मार्च का यहाँ पर पब्लिश किया गया है। तो ये न्यूज़ कितनी नई है, मैंने इसको फटाफट से वीडियो इसका बना दे रहा हूँ, इसलिए आपको ये जानकारी देनी मुझे बहुत ही आवश्यक लगा था। तो चलिए देखते हैं इस जानकारी में मतलब क्या बताया गया है। जैसे कि मॉडरेशन में आपको पता अगर है तो को तो ठीक है, अगर नहीं पता है तो वो मॉडरेशन में बता देता हूँ। मॉडरेशन एक ऐसी चीज़ होती है जो सरकारी रूप से आपको अलग से कुछ नंबर आपके कॉपियों को चेक करने के बाद बढ़ा कर दिया जाता है, जिससे आपको पास होने की ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर आपको उम्मीद हो जाती है। आप ज़्यादा से ज़्यादा मतलब पास बच्चे हो जाएंगे जो कम लिखे रहेंगे या जो ज़्यादा लिखे रहेंगे। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं न्यूज़ क्या है। यूपी बोर्ड पिछले साल की की ही तरह अंक दिए जाने का कयास प्रयास है। मतलब पिछले साल में आपको पता नहीं होगा कि बहुत से लड़के कॉपियों को सिर्फ भर के आए थे, उत्तर में सही नहीं लिख कर आए थे, सिर्फ प्रश्न को उतार के आए थे और कितने लोग खाली लिख कर आए थे। लेकिन मॉडरेशन के तहत उनको पास कर दिया गया और जो बच्चे पास हुए उनको खुद ही नहीं पता चला कि यार इतना नंबर मेरा कैसे आ गया। तो वो सिर्फ और सिर्फ मॉडरेशन का क्रेडिट था जो उन्होंने अच्छे मार्क्स से पास हो गए बिना कुछ लिखे। तो इस साल भी ये यूपी बोर्ड जायज़ करता है कि मॉडरेशन को चला दिया जाएगा और जिससे कि भारी से भारी संख्या में बच्चों को पास कर दिया जाएगा। किसी को नहीं पता कौन से मॉडरेशन नीति अपनाई जा रही है, लेकिन ये बात यहाँ पर क्लियर मैं करा देता हूँ कि अभी इसमें कोई फिक्स नहीं है कि कितने नंबर कितने लड़कों को दिया जाएगा, इसमें कम बेसी करके सभी को दिया जाएगा। बड़ी संख्या में कापियाँ खाली मिलने के बाद भी बढ़ गया था रिजल्ट प्रतिशत। आपको याद होगा कि पहले 2018 में जो लड़के पास हुए थे, कापियाँ खाली मिलने के बाद भी प्रतिशत में जो है रिजल्ट में जो है प्रतिशत ज़्यादा से ज़्यादा आ गई थी। उन लड़कों को कितनी खुशी हुई होगी सोच लीजिए। लेकिन इस बार भी ऐसी आशंका जताई जा रही है कि मॉडरेशन की नीति अपनाई जा रही है। चलिए आगे देखते हैं क्या न्यूज़ है। अमर उजाला ब्यूरो मेरठ यूपी बोर्ड में इस बार भी पिछले साल की ही तरह मॉडरेशन खास रहेगा। प्रयास है कि भले ही कापियां खाली हों, नकल पर शिकंजे की वजह से परीक्षार्थी पास करने के लिए गुहार लगा रहे हों और कापियों में पैसे रख रहे हों, मगर फिर भी उनके अंक बेहतर आने की उम्मीद है। दरअसल यूपी बोर्ड फिर से गोपनीय मॉडरेशन व्यवस्था लागू रहना बताया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे यूपी बोर्ड पहले साल की तरह अठारह दो हज़ार अठारह की तरह मॉडरेशन यहाँ पर जो है व्यवस्था को लागू रखने को बताया जा रहा है, जो कि गोपनीय रहेगा, गुप्त रहेगा। और साथ ही साथ जो लड़के यहाँ पे पैसे भर के आए थे, रिक्वेस्ट करके आए थे, ये इसको नज़रअंदाज करते हुए उनकी उनको भी पास कर दिया जाएगा, क्योंकि उनके जीवन की यहाँ पर सवाल है, तो इसलिए कोई भी किसी के जीवन के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता। चलिए आगे की न्यूज़ देख लेते हैं। गोपनीय इसलिए क्योंकि कितने अंकों का मॉडरेशन है यह स्पष्ट नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मैंने पहले ही बताया था कि ये कितने नंबर का रहेगा मॉडरेशन चलाया जाएगा, जो कि सरकारी तहत रहता है, तो वो अभी कोई क्लियर नहीं है कितने नंबर का बढ़ाया है। दरअसल पिछले साल हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के रिजल्ट प्रतिशत को लेकर हैरानी जताई गई थी। जी हाँ दोस्तों, पिछले साल हैरानी जताई गई थी इसलिए क्योंकि लड़के तो कुछ लिखे ही नहीं थे, लेकिन इतने ज़्यादा ज़्यादा परसेंट लाए कहाँ से थे, यही ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे यहाँ पर प्रतिशत की हैरानी हो गई थी। तो आगे चलिए देखते हैं। आलम यह था कि परीक्षक ही नहीं, खुद विद्यार्थी भी सोच में थे कि उन्हें अंक कैसे मिल गए। इसे मॉडरेशन नीति के, के तहत तैयार किया गया रिजल्ट बताया गया, लेकिन यह कैसे हुआ इसे लेकर कोई बोलने को तैयार नहीं था। यूपी बोर्ड के सूत्र इस बार भी ऐसा ही बता रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, कितनी खुशी की बात है, आपको चिंता नहीं करना है, इस साल आप भगवान की कृपा से तो पास हो ही जाएंगे। अगर पास हो जाएंगे तो बताइएगा, आशा करता हूँ जरूर आप पास होंगे। पहले पूरी न्यूज़ आपको हम बता देते हैं। इस बार भी नकल पर नकेली थी, उत्तर पुस्तिका खाली मिल रही थी। परीक्षकों की आशंका है कि रिजल्ट पचास फीसदी भी पार नहीं कर पाएगा। पिछली बार भी ऐसा था, लेकिन हुआ इसमें एक कदम उलट था। मेरठ की रिजल्ट प्रतिशत घटने की बजाय बढ़ गया था, ये काम हुआ था। इसे लेकर तरह तरह के कयास थे। पिछली बार हाई स्कूल की रिजल्ट छियासी दशमलव बीस और इंटरमीडिएट का तिरासी दशमलव उनतालीस प्रतिशत रहा था, जो उम्मीद से कहीं ज़्यादा था। हाई स्कूल में पासिंग प्रतिशत के आधार पर मेरठ का प्रदेश में आठवां स्थान था, जबकि इंटरमीडिएट में उन्नीसवां, जबकि वर्ष 2017 में मेरठ हाई स्कूल में उत्तर उत्तर प्रदेश में चौंतीसवें और इंटरमीडिएट में अड़तीसवें स्थान पर था। हाई स्कूल का रिजल्ट बयासी दशमलव जीरो छः प्रतिशत और इंटरमीडिएट का तिरासी दशमलव पैंतीस प्रतिशत रहा था। वहीं वर्ष 2018 में मेरठ हाई स्कूल के में प्रदेश सैंतीसवें और इंटर में पचासवें स्थान पर था। इंटरमीडिएट का रिजल्ट अट्ठासी पॉइंट पैंतालीस प्रतिशत और हाई स्कूल का रिजल्ट सत्तासी पॉइंट पचास प्रतिशत रहा। इस संबंध में यूपी बोर्ड के क्षेत्रीय सचिव राणा सहस्त्रांशु सिंह सुमन का कहना है कि वह इस बारे में कुछ कहने के लिए अधिकृत नहीं है। रिजल्ट इलाहाबाद से जारी होता है, वहीं वहीं से इस बार बारे में जानकारी मिल सकती है इस मॉडरेशन का। यह मॉडरेशन आपको हम बता दें यह है मॉडरेशन। मॉडरेशन क्या है इसमें आपको मैं पहले क्लियर करा देता हूँ। यह है मॉडरेशन। मॉडरेशन के तहत 10वीं और 12वीं की परीक्षा कराने वाले बोर्ड सभी विद्यार्थियों को विशेष विशेष में अतिरिक्त अंक देते हैं, यानी जितना आप लिखे रहते हैं उससे भी कहीं ज़्यादा बढ़ाकर नंबर आपको दिया जाता है आपकी कॉपी के लिए। उदाहरण, अगर आप 12वीं में विद्यार्थी को 4 विषयों में तो बहुत अच्छे अंक मिल मिले हैं, लेकिन किसी एक विषय में औसत से भी कम अंक मिले हैं, यानी कि आपको पासिंग मार्क नहीं मिले हैं। ऐसी स्थिति में बोर्ड के जिम्मेदार एक फार्मूले को आधार मानते हैं। उस विषय में सभी छात्रों को एक, दो, दो, तीन या अधिकतम आठ तक अंक अतिरिक्त दे सकते हैं। मतलब आपको एक, तीन और आठ अंक तक ज़्यादा से ज़्यादा आपको नंबर बढ़ा दिया जाता है आपकी कॉपी के लिए अतिरिक्त, ताकि आप पास हो सकें। अतिरिक्त अंक या दो या तीन विषयों में दिए जा सकते हैं। और गौरतलब है कि सीबीएसई, सी सीएससी ने मॉडरेशन पॉलिसी खत्म कर दी है। मतलब आपको यहाँ पे बता दें सीबीएसई और सीएससी अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए ये जो है मॉडरेशन पॉलिसी खत्म कर दी गई है, आपको ऐसा नंबर बढ़ा के नहीं दिया जाएगा। सीबीएसई और सीएससी बोर्ड के छात्र छात्राओं की तुलना में यूपी बोर्ड के विद्यार्थियों के अंक 10वीं और 12वीं की परीक्षा में कम होने के कारण 2011 में मॉडरेशन नीति लागू की गई थी। आइए क्या आप देख लेते हैं कि सोशल मीडिया पर हुआ था वायरल, क्या हुआ था वायरल वो भी हम कुछ जान लेते हैं। यहाँ पर पिछले साल मूल्यांकन के बाद शिक्षक एक परिपत्र अवार्ड सीट पर चढ़ते अंक चढ़ाते हैं। सोशल मीडिया पर ऐसे काफ़ी रोल नंबर वायरल हुए थे जिनके मार्कशीट में मिले अंक और अवार्ड शीट में लिखे अंकों में 20 से ज़्यादा अंकों का अंतर था। इस बार परीक्षकों के मोबाइल से खींचे खी, फोटो खींचने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। मीडिया की एंट्री भी बैन कर दी गई है। इसी वजह से कयास जोर मार रहे हैं। अभी तक इस तरह किया जाता था पास, मतलब कैसे किया जाता था पास ये भी हम आपको इस वीडियो में बता देते हैं आगे की न्यूज़ में। पिछले साल से पहले तक अगर कोई परीक्षार्थी पांच विषयों में पास और किसी एक विषयों में फेल होता था या फिर एक विषय के पेपर में अनुपस्थित रहता था तो भी वह पास माना जाता था। अगर वह चाहे तो एक विषय की कंपार्टमेंट परीक्षा दे सकता है। इंटरमीडिएट के सभी मुख्य विषयों के दो दो पेपर होते हैं। अगर परीक्षार्थी ने एक पेपर की परीक्षा में 27 अंक अर्जित कर लिए हैं और दूसरे में फेल हो गया है या अनुपस्थित था तब भी उसे पास कर दिया जाएगा या पर, पास कर दिया जाता था। बोर्ड उसे दूसरे पेपर में आठ अंक का ग्रेस देकर पास कर देता था। जी हाँ दोस्तों, ये न्यूज़ एकदम रियल है, आपको बस अब कुछ नहीं करना है, अब तो आपकी बल्ले बल्ले हो गई है, क्योंकि यहाँ पे अमर उजाला की ये न्यूज़ निकल कर आ रहा है तो मैं सौ परसेंट गारंटी लेता हूँ कि ये न्यूज़ फेक नहीं हो सकती है। यहाँ पर आप पब्लिश डेट तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। और हाँ, अगर चैनल पर आप नए हैं और हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटी के निशान को दबाइए हमारे प्रत्येक वीडियो को देखने के लिए। यूपी बोर्ड रिलेटेड न्यूज़ और UP board syllabus, UP board की कक्षा 10वीं 12वीं all syllabus, Hindi, English, chemistry, physics, all subject की ट्रिक और उसकी सिलेबस के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न और उत्तर को जानने और समझने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और लगातार आपको वीडियो इस चैनल पर मिलती रहेंगी। मिलते हैं अगले नेक्स्ट जोरदार न्यूज़ और या किसी सिलेबस के टॉपिक के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।